नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज जो हम हैं बात करने वाले हैं अबाउट स्टडिंग इन Netherlands और इसमें सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। ए टू जेड एडमिशन हो गया, स्कॉलरशिप हो गया, वीज़ा हो गया, एप्लीकेशन फ़ीस हो गई, इंटेक हो गया, एजुकेशन सिस्टम हो गया, रिक्वायरमेंट्स हो गई, एवरी सिंगल थिंग जो आपको जानना ज़रूरी है अगर आप जो है Netherlands में आकर पढ़ना चाहते हो तो। अभी फ़िलहाल मैं Netherlands की सिटी Amsterdam में हूँ और Amsterdam का ये जो बैक पार्ट दिख पा रहा है ये सेंट्रल रेलवे स्टेशन, यहीं पर अगर आप Amsterdam में आओगे तो यहीं पर उतरोगे और इसके सामने ये रिवर का व्यू ऑसम। सो, अगर मैं कहीं पर Netherlands और Amsterdam में कंफ्यूज हो जाऊँ तो प्लीज़ उसको समझिएगा कि मैं Netherlands के बारे में ही बात कर रहा हूँ। एनीवेज, तो अगर हम शुरुआत करते हैं कि यार मैं क्यों ये वीडियो बना रहा हूँ और आपको क्यों यहाँ पर Netherlands में पढ़ना चाहिए, इस पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना सबसे बेस्ट पार्ट ये लगी मुझे कि यहाँ पर 90% पीपल स्पीक इन इंग्लिश। मैं आई वॉज इन एंडवन, एक और सिटी है यहाँ पर, अभी Amsterdam में हूँ, गए और सिटीज़ में जाने वाला हूँ। जितनी भी सिटीज़ में मैं अभी तक एक्सप्लोर किया है मैंने और जितने भी इंडियन स्टूडेंट से मिला हूँ तो सबका यही है कि यार यहाँ पर जो इंग्लिश लैंग्वेज की पॉपुलेशन है ना उसका काफ़ी फ़ायदा मिलता है, क्योंकि इससे आगे वीडियो में बताऊँगा कि क्या इससे फ़ायदे होते हैं इंग्लिश पॉपुलेशन से। और मैं जनरली प्रेफर करता हूँ कि स्टूडेंट्स उन्हीं कंट्रीज़ में जाए जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग इंग्लिश बोलते हो, ताकि कम्युनिकेशन बैरियर ना आए या लोकल लैंग्वेज लर्न करने का ज़्यादा प्रेशर ना बने। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट ये था कि इंग्लिश स्पीकिंग पीपल मिल जाएंगे ninety percent and because of that Amsterdam की जो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस है दोस्तों, यहाँ पर भी आपको जो है ना इंग्लिश टॉट प्रोग्राम्स मिल जाएंगे। तो आपको जो है डच लैंग्वेज में नहीं पढ़ना है, आपको जो है इंग्लिश लैंग्वेज में ही यहाँ पर पढ़ाई होने वाली है आपकी। थर्ड दोस्तों यहाँ की जो यूनिवर्सिटीज़ है, obviously Netherlands has a lot of world ranked universities, तो क्वालिटी एजुकेशन से भी आपको यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। इसके साथ ही साथ काफ़ी जो है स्टूडेंट्स का कंसर्न रहता है कि पार्ट टाइम जॉब का सीन रहता है, तो यहाँ पर पार्ट टाइम जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ और साथ ही साथ पोस्ट स्टडी वर्क अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी ज़्यादा है। मतलब मैं जितना अभी आप मान के चलिए विद इन अ वीक मैंने करीबन नाइन टू टेन जो है वर्कर्स के वर्कर्स वांटेड वाले पोस्टर्स देख लिए। मतलब यहाँ पर काफ़ी डिमांड है और वर्कर्स नहीं मिल रहे हैं Netherlands में। ये एक्चुअल रियलिटी है क्योंकि ये मैंने अपनी आंखों से देखा है। तो अपॉर्चुनिटीज़ में भी आपको कहीं पर कोई कमी नहीं आने वाली है। सेटलमेंट की बात करें तो सेटलमेंट में यहाँ पर जो है आपका जैसे कंप्लीट होता है एजुकेशन, एजुकेशन कंप्लीट होने के बाद आपको जो है वन ईयर का यहाँ पर जो है ओरिएंटेशन ईयर बोलते हैं, पोस्ट स्टडी वीज़ा कह लो, एक साल का मिलता है, जिसमें आप यूरोप में शेंजन देशों में कहीं पर भी जॉब सर्च कर सकते हैं। और वैसे तो मैं यही कहूँगा कि अगर Netherlands से आपने डिग्री की है तो यहीं पर आपको आसानी से जॉब मिल जाएगी। इसके बाद अगर जो है आप पीआर की बात करते हैं तो यहाँ पर जो है पाँच साल रहने के बाद आप जो है पीआर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। जिसमें स्टडी ईयर्स काउंट की बात करें तो फॉर एग्जांपल कि अगर आपका जो बैचलर्स फोर ईयर का है तो टू ईयर्स काउंटेबल होंगे, और अगर आपका मास्टर्स टू ईयर्स का है तो वन ईयर will be countable. तो half of the study duration का जो ईयर है वो काउंट होता है, फाइव ईयर्स के बाद you are eligible to apply for PR. तो एक और बेस्ट चीज़ यहाँ पर पता है क्या है, एक और बेस्ट चीज़ ये है कि यहाँ पर जो है फॉर एग्जांपल आपका जो वीज़ा रेशियो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होने वाला है as compare to another countries. या यूरोपियन कंट्रीज़ में मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी वीज़ा रिजेक्शन हो रहा है क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा स्टूडेंट्स अप्लाई नहीं करते हैं, बिकॉज एक एक्सपेंसिव ऑप्शन होता है जो कि डिस्कस करेंगे हम आगे। उसी के कारण इसका वीज़ा रेशियो काफ़ी अच्छा है, मतलब आप 95% मान के चलो। और मैं अभी रिसेंटली वही कंट्रीज एक्सप्लोर कर रहा हूँ जहाँ का वीज़ा रेशियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अभी मेरी जो आने वाली दो कंट्रीज़ की सीरीज़ है वो भी ऐसी ही होने वाली, वीज़ा रेशियो के ऊपर डिपेंड करते हुए, तो वो आपको नहीं फेस करना पड़ेगा, वीज़ा रिजेक्शन का इतना डर यहाँ पर नहीं होने वाला है। And one more very important benefit दोस्तों, हर कंट्री में आप देखते होंगे कि एक एक साल का आपको जो है वर्क परमिट मिलता है या फिर जो है आपको रेसिडेंस कार्ड वन ईयर का मिलता है। लेकिन मैंने जब स्टूडेंट से बात करी तो मुझे पता चला कि यार यहाँ पर जो है ना, फॉर एग्जांपल अगर आप बैचलर्स करने आ रहे हो तो फोर ईयर्स का बैचलर्स अगर करने आ रहे हो तो वो जो आपको रेसिडेंस परमिट मिलेगा वो एक दो साल का नहीं मिलेगा, वो डायरेक्ट आपको फोर ईयर्स का मिलने वाला है। सबसे बेस्ट पार्ट, आपको हर साल रिन्यू कराने के झंझट में नहीं पड़ना पड़ेगा। वैसे मैं जो वर्कर से मिला तो वर्कर्स ने बताया कि यार यहाँ पर जो है ना आपको जो है शुरू में तो वन ईयर का वर्क परमिट मिलता है, उसके बाद डायरेक्ट पाँच साल का वर्क परमिट। मतलब इट इज़ सो ईजी यहाँ पर कि रिन्यूअल के उसमें गवर्नमेंट भी नहीं चाहती कि आप फंसे और हर ईयर रिन्यूअल नहीं होता, एक बार में वो लॉन्ग टर्म का आपको परमिट दे देती है। टू ईयर्स का मास्टर होगा तो टू ईयर्स का डायरेक्ट परमिट मिल जाएगा। That's the best part about Netherlands that not many people know, right. हो सकता है कुछ जुरिस्डिक्शन या कुछ एरियाज़ में ये चेंज हो, बट ये जितना मैंने स्टूडेंट से मिला उसके एक्सपीरियंस से तो मुझे इतना यहाँ पर पता चला है। अब अगर हम इसके जो है इंटेक्स की बात करें तो इंटेक यहाँ पर आपको जो मिल जाएगा सेम जनरली जो है जनवरी फेब मिलता है या सितंबर अक्टूबर मिलता है, दोनों ही, जिसमें सबसे फेमस वाला ऑब्वियसली हमारा सितंबर अक्टूबर इंटेक होता है, जिसकी एप्लीकेशन जो है राइट नाउ, मतलब यह थ्रू आउट सिक्स मंथ्स पहले से इसकी सिक्स टू एट मंथ्स पहले से इसकी भी एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाती है। तो मतलब थ्रू आउट द ईयर ही चलती है, क्योंकि जब इंटेक हमारे पास दो होते हैं तो वो सिक्स सिक्स मंथ्स के एप्लीकेशन के टाइम चलते हैं, तो उस हिसाब से एप्लीकेशन आप जो है अप्लाई कर सकते हो। एजुकेशन सिस्टम की बात करें स्पेसिफिकली तो एजुकेशन जो है यहाँ पर बैचलर डिग्री जो होगी वो थ्री टू फोर ईयर्स की होगी और मास्टर डिग्री जो होगी वो वन टू टू ईयर्स की होगी। और अगर पीएचडी की बात करो तो that is going to be a four years. तो ये सिस्टम के अकॉर्डिंग आप भी एडमिशन लेना। अगर कुछ यूनिवर्सिटीज में obviously most of the universities में four year degree is required to get into the master degree, तो ये एक बड़ी रिक्वायरमेंट आपके साथ भी होने वाली है यहाँ पर। सो, अब इसके हम एप्लीकेशन प्रोसीजर समझ लेते हैं काफ़ी सिंपल भाषा में। सबसे पहले अभी आप बिल्कुल पता नहीं कुछ भी, तो सबसे पहले एक काम करिएगा, Study in Netherlands की वेबसाइट पर जाइएगा, जिसका डिस्क्रिप्शन में मेंशन भी कर दूंगा। तो यहाँ से आप सबसे पहले अपना प्रोग्राम फाइंड करेंगे कि आपका प्रोग्राम कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में अवेलेबल है। पहले वो यूनिवर्सिटी शॉर्ट कर लीजिए, इस लिंक पर जाके सारे प्रोग्राम्स Netherlands में जो है वो मिल जाएंगे आपको, मोस्टली पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ के जो वो सारे मिल जाएंगे। जैसे ही आपका प्रोग्राम शॉर्टलिस्ट हो जाता है, फिर उसके बाद what you have to do is, उसके बाद आपको जो है इन यूनिवर्सिटीज़ को या तो ईमेल करना है या इनकी वेबसाइट पर ही आपको पूरा एप्लीकेशन का टाइम मिल जाएगा नॉन यूरोपियंस के लिए, और जो है रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है वहीं से आपको सारी चीज़ें मिल जाने वाली हैं। और नहीं भी मिलती तो आप ईमेल करके पता लगा सकते हैं कि कब एप्लीकेशन ओपन होने वाली है या फिर क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। तो ये दो चीज़ कर लेंगे। अब इसके बाद आपको पता चल जाएगा कि यार इसकी एप्लीकेशन कब होने वाली है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट होने वाले। अब इसके बाद आप जो है डॉक्यूमेंट्स गैदर करना स्टार्ट कीजिएगा, या आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से भी कर सकते हो जो कि एक बेहतर प्लेटफॉर्म है, या दूसरा जो है आप स्टडी इन एनएल के थ्रू भी कर सकते हो, स्टडी लिंक के थ्रू। तो ये दोनों तरीके होते हैं एप्लीकेशन करने के। अब जैसे ही आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स गैदर कर लोगे, जैसे स्क्रीन पर भी देख पा रहे हो, इनमें जनरली जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो आपका आइल्स होने वाला है। IELTS is mandatory in Netherlands, तो मिनिमम सिक्स बैंड्स होने चाहिए आपके। साथ में जो है एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स आपके सारे हो जाएंगे, motivation letter which is also called as statement of purpose ये हो जाएगा, लेटर्स ऑफ रिकमेंडेशन लगा देंगे तो और प्रोफाइल स्ट्रेंथन हो जाएगी, और इसके साथ में अगर जी मैट और जी आर ई दे दोगे तो और प्रोफाइल स्ट्रेंथन हो जाएगी। वैसे जी आर ई और जी मैट ऑप्शनल है, ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के जो कोर्स की रिक्वायरमेंट है उसको पे भी पढ़ सकते हो। दो स्टूडेंट से मिला जिन्होंने जी आर ई या जी मैट नहीं दी थी, एक स्टूडेंट था जिसने जी आर ई दी थी, तो वो डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स जैसे गैदर हो जाते हैं यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से, सिंपल आपको स्कैन करके जो है अपलोड करने हैं and you are done with the application. Application करने के लिए डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ डिफरेंट चार्जेस करती है, तो 75 यूरो से लेकर 100 euro for each application, each university application आपको पे करनी पड़ सकती है, तो ये मान के रखिएगा। जैसे एप्लीकेशन वगैरह कर देंगे उसके बाद आपका कुछ यूनिवर्सिटीज़ इंटरव्यू राउंड कंडक्ट करती है, कुछ नहीं करती है। तो जो करती है तो वो आपको विद इन अ मंथ आपका ऑफर लेटर मान के चलिए कि रिलीज़ हो जाएगा, आपको उसमें परेशानी नहीं आने वाली है। जैसे ऑफर लेटर आपका रिलीज़ हो जाता है, ऑफर लेटर रिलीज़ होने के बाद आपको जो है ट्यूशन फीस पे करनी पड़ती है। अब ट्यूशन फीस यहाँ पर जो है डच यूनिवर्सिटीज़ में वो अराउंड एट थाउजेंड यूरोज से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड यूरोज तक होती है, जो कि ऑल्दो एक्सपेंसिव है, फॉर श्योर एक्सपेंसिव है, और पर यही यहाँ पर जो है ट्यूशन फीस होने वाली है। And this is what makes Netherlands unique. यहाँ पर हर कोई इसीलिए भी नहीं आ पाता है क्योंकि ऑब्वियसली एक एक्सपेंसिव ऑप्शन होता है। तो ये फीस आपको जो है पे करनी पड़ेगी बिफोर वीज़ा। इसमें से कुछ यूनिवर्सिटीज़ आपको कहती है कि फुल पे कर लो, कुछ कहती है कि पार्शियल अमाउंट पे कर लो। जैसे फिर आप जो है ट्यूशन फीस पे कर देंगे उसके बाद फिर यूनिवर्सिटी जो है अनकंडीशनल लेटर दे देती है जो कि आप वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर वीज़ा वगैरह अप्लाई करोगे आप वीएफएस के थ्रू, वीएफएस ग्लोबल Netherlands के थ्रू आप जो है वीज़ा अप्लाई कर लोगे एंड अप्रॉक्सीमेटली आपको जो है फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ का टाइम लगने वाला है आपका वीज़ा आने में। यहाँ पर ज़्यादा टाइम नहीं लगता है Netherlands के केस में। तो इस तरीके से ये कंप्लीट प्रोसीजर होती है। बैंक स्टेटमेंट ऑब्वियसली आप जो है ट्यूशन फीस तो पे कर चुके होते हैं, फिर बैंक स्टेटमेंट आपको जो है लिविंग कॉस्ट का दिखाना रहता है। वो लिविंग कॉस्ट का जो आपको बैंक स्टेटमेंट वो दिखाना रहेगा वो करीबन अराउंड आएगा आपका ten thousand to twelve thousand euros का डिसेंट एक स्टेटमेंट दिखाएंगे तो काफ़ी अच्छा हो, क्योंकि यहाँ पर लिविंग कॉस्ट ज़्यादा है तो उसी के कारण आपको बैंक स्टेटमेंट भी ज़्यादा दिखाना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप जो है Netherlands का वीज़ा अप्लाई करके यहाँ पर आ सकते हैं। Process काफ़ी सिंपल है, आप जो आपको जो है यूनिवर्सिटी ही सारी हेल्प कर देगी कि कैसे अप्लाई करना है एंड सो ऑन, तो आपको इधर उधर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर हम जो है लिविंग कॉस्ट की बात करें यहाँ पर, तो लिविंग कॉस्ट जो यहाँ पर आती है पर मंथ की, पहली बात तो यहाँ पर घर ढूंढना बहुत मुश्किल टास्क है दोस्तों। काफ़ी स्टूडेंट्स हॉस्टल्स में रहते हैं तो घर ढूंढना is a very big task here और बहुत एक्सपेंसिव होता है। तो आप मान के चलिए पूरा लिविंग कॉस्ट अगर हम रेंट का और फूड का मान के चलिए तो अप्रॉक्सीमेटली मिनिमम लेवल पे शेयरिंग में 800 यूरोज़ आप मान के चलिएगा। मतलब आप एवरेज तो थाउजेंड ही लेकर चलिए तो 10 लाख के आसपास का टोटल मिला के आपका जो है लिविंग कॉस्ट आने वाला है। और ट्यूशन फीस डिपेंड करती है कि आप किस रेंज में जाना चाहते हो। फॉर एग्जांपल अगर ट्वेल्व थाउजेंड यूरो के आसपास है तो 10 लाख की ट्यूशन फीस हो गई और 10 लाख रुपए की आपके लिविंग कॉस्ट हो गया, तो करीबन टोटल मिला के जो है 20 लाख रुपए का खर्चा आने वाला है इस पूरी Process के अंदर। बट इसमें एक और चीज़ है, यहाँ पर अगर आप मुझसे पूछते हो कि यार सैलरीज कितनी होती है यहाँ पर, तो सैलरीज जो यहाँ पर होती है वो forty thousand euros on an average होती है, जिसमें आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं मंथली बेसिस पर after taxes it could range from twenty five hundred के आसपास, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड यूरो की आसपास की जो है सैलरी इसमें होने वाली है आपकी पर मंथ की। तो एक बहुत अच्छा अमाउंट है यार यहाँ पर, क्योंकि पर आवर का पे भी एब्सोल्युटली मोर देन टेन है, मतलब ट्वेल्व यूरो फिफ्टीन यूरो ये पर आवर एक घंटे का पे मिलता है यहाँ पर। तो हाँ, हालांकि टैक्सेस भी उसके अकॉर्डिंगली ज़्यादा आ जाते हैं। तो लेकिन ये है कि यार पे भी तो आपका ज़्यादा है, एक्सपेंसेस मैं मानता हूँ कि ज़्यादा होने वाले, बीस लाख रुपए का खर्चा आपका होने वाला है, बट अगर चालीस हज़ार यूरो करीबन पैंतीस लाख रुपए के आसपास की आपकी सैलरी होगी तो कवर अप होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और लाइफ काफ़ी अच्छी है यहाँ पर। लाइफ जो होती है ना कि यार क्वालिटी ऑफ लाइफ कैसी है, वो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। और अगर हम स्कॉलरशिप की बात करें तो स्कॉलरशिप देखो मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप्स है, तो वो स्कोर वो हर यूनिवर्सिटी के, के, के यहाँ पर स्कॉलरशिप्स होती है, तो उसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए आपके ग्रेड्स काफ़ी अच्छे होने चाहिए। तो इसके लिए आप जो है बेटर है कि आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से चेक कर लें कि वो कौन सी स्कॉलरशिप ऑफर करता है और कब उसकी एप्लीकेशन करनी होगी। सेम डॉक्यूमेंट्स उसके लिए भी चाहिए रहेंगे, और जो है उसमें फिर आपको स्कॉलरशिप का मोटिवेशन लेटर अलग से लिखना रहता है थोड़ा सा, बस ये एक चेंज होता है। सो यही था प्रीटी मच दोस्तों कि यहाँ पर जो है मैंने कवर कर लिया है। इसमें आपका जो है इंटेक्स कवर कर लिए, क्यों पढ़ना चाहिए, एप्लीकेशंस कब कब ओपन होती है, एप्लीकेशन करते कैसे है, वीज़ा का क्या सिस्टम है, स्कॉलरशिप का क्या सिस्टम है और सैलरीज कितनी होती है, ये सारी चीज़ें मैंने डिस्कस कर ली। तो प्रीटी मच सब कुछ कवर कर लिया है। और जब आप Netherlands आएंगे तो फॉर श्योर आपको दो चीज़ें करनी है यहाँ पर, एक तो obviously boating right in the night time, और second riding on bicycles. These are the very two famous things that you can do here in Netherlands, और एक्सपीरियंस आपका काफ़ी अच्छा होने वाला है इस चीज़ को लेकर। अच्छा, सब कुछ कवर कर लिया। अगर इसके बाद भी आपको जो है लगता है कि यार यहाँ पर ये चीज़ मिस हो गई है, तो आपके पास कमेंट सेक्शन है, आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल आपकी जो है राय बता सकते हैं इसको लेकर। हालांकि सब कुछ मैंने फिर भी कवर कर लिया है। कंक्लूजन ये है कि भाई it is an expensive option, but इसके ऊपर जाओगे तो आर ओ आई काफ़ी अच्छा रहेगा आपका। बट हाँ ये है कि शुरू में आपको पैसा लगाना पड़ेगा। That's the only con that I can say of studying in Netherlands. तो मिलते हैं हम लोग दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आई होप ये वीडियो पसंद आया होगा, लाइक करना, शेयर करना, स्टूडेंट्स Netherlands पढ़ना चाहते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care and all the very best guys.